दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि भारत और इंग्लैंड के बीच पहला टी ट्वेंटी मैच आज खेला जाने वाला है, जिसके मैं आपको काफ़ी ज़्यादा स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, काफ़ी प्लेयरों के स्टैट्स दिखाने वाला हूँ और कुछ और भी स्टैट दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो, माई इलेवन सर्कल का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में मैं तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स भी आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे भी आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने चैनल को अब तक मेरे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो अब तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। इंडिया टूर ऑफ इंग्लैंड है दोस्तों, मतलब इंडिया गई है इंग्लैंड में। वही अगर बात करें तो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच है इस सीरीज़ का और तीन मैचेस की सीरीज़ है इंडिया वर्सेस इंग्लैंड की। वेन्यू की अगर बात करें तो the rose ball Southampton की साउथहैम्पटन है। डेट और टाइमिंग की बात करें तो जैसे कि आपको पहले से ही बता चुका हूँ कि पहला मैच आज ही है, सेवन्थ ऑफ जुलाई को रात को साढ़े दस बजे मैच होने वाला है। तो अगर आप इस मैच को लाइव देखना चाहते हैं तो सोनी सिक्स पर इस मैच को आप लाइव देख सकते हैं। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो the pitch is expected to provide equal support to both of batters and bowlers. The average first inning score is in the last five T twenty here one fifty seven run and the team winning the toss might to look ball first. यहाँ पे कहा यह जा रहा है कि पिच से बॉलर और बैट्समैन दोनों को इक्वली मतलब सेम मदद मिलने वाली है दोस्तों। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे लास्ट जो पाँच टी ट्वेंटी मैचेस हुए उसका एवरेज टोटल की बात करें तो एक सौ सत्तावन रन है। तो अगर बात करें जो टॉस जीतने वाला है ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि वो गेंदबाजी ले। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंग्लैंड की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Jason Roy, Philip Salt, David Malan, Jos Buttler, Liam Livingstone, Moeen Ali, David Willey, Chris Jordan, Tymal Mills, M Parkinson और आर टॉपली। इस तरह से रहेगी इंग्लैंड की प्रोबेबल इलेवन। अब बात कर लेते हैं इंडिया की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रह सकती है। तो ऑफकोर्स रोहित शर्मा, ईशान किशन, संजू सैमसन, सूर्य कुमार यादव, उसके बाद दीपक हुडा, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक, हर्षल पटेल, यूजी चहल, आवेश खान और भुवनेश्वर कुमार। तो काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर यहाँ पे पहली मैच में नहीं खेल रहे, जैसे कि विराट कोहली है, जसप्रीत बुमराह हो, शमी हो, ये सब प्लेयर पहली मैच में नहीं खेल रहे, तो इसी वजह से कुछ इस तरह से टीम बनने वाली है। अब कुछ स्टैट शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले India is coming off two zero T twenty series win against Ireland, while England lost their last T twenty series against the West Indies three two. जी हाँ दोस्तों, दोनों टीमों की अगर बात की जाए लास्ट टी ट्वेंटी सीरीज़ की, तो भारत की तो इंग्लैंड के, माफ कीजिएगा आयरलैंड के खिलाफ थी, जिसमें भारत ने दो जीरो से जीत हासिल की। हालांकि आयरलैंड के खिलाफ इतनी जीत मायने नहीं रखती, लेकिन फिर भी दो जीरो से जीत हासिल की। वही अगर बात करें तो इंग्लैंड ने लास्ट जो सीरीज़ खेली थी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेली थी टी ट्वेंटी सीरीज़, जिसमें उनको तीन दो से मात मिली थी। हालांकि अभी-अभी भारत को उन्होंने टेस्ट में हराया तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल ज़्यादा अच्छा रहेगा तो भारत का थोड़ा डाउन रहेगा, लेकिन टी ट्वेंटी में यहाँ पे इतना मायने नहीं रखता है ये बातें सब। तो बात करेंगे कि ला average first inning score on this ground, इस स्टेडियम पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहेगा एक सौ इकसठ का, लेकिन मैंने ऑलरेडी लास्ट पांच मैचेस का एक सौ सत्तावन का बताया और ये एक सौ इकसठ का है, मतलब ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं आता है, एक सौ साठ के अराउंड यहाँ पे स्कोर बन सकता है। अ, अगर बात करें तो चेसिंग का रिकॉर्ड देखा जाए तो यहाँ पे the team batting second doesn't enjoy good records here. They have a winning percentage of 44%, यानी चौवालीस परसेंट लोग, मतलब टीमें यहाँ पर बैटिंग सेकंड करते हुए जीतती है, तो फिफ्टी सिक्स परसेंट लोग जो फर्स्ट बैटिंग करते हैं वो जीतते हैं। तो यहाँ पे टॉस हमें बता रहा है कि बॉल फर्स्ट, आपकी जगह पिच रिपोर्ट हमें बता रहा है कि जो भी टॉस जीतेगा बॉलिंग फर्स्ट ले सकता है, और यहाँ पे अगर देखा जाए तो रिकॉर्ड तो बैटिंग फर्स्ट का भी हो सकता है। तो यहाँ पे निर्भर करेगा कि पिच लास्ट समय पर कप्तान क्या डिसीजन ले। बात करते हैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स में आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको अपनी विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई भी दूसरा ऐप हो। इसे हम टॉप पिक्स या हॉट पिक्स आएंगे तो काफ़ी सारे प्लेयरों का मैं आज स्टैट्स लेके आऊँ। जैसे कि सबसे पहले बात कर लेंगे Liam Livingstone. His twenty career is only seventeen matches old, but he played many T twenty leagues. जी हाँ दोस्तों, लियाम लिविंगस्टोन का अपना अगर देश से खेलने का टी ट्वेंटी करियर देखा जाए तो इतना बड़ा नहीं है, सत्रह ही मैचेस वो खेले हैं, लेकिन काफ़ी लीग्स वो खेलते रहते हैं, जैसे आईपीएल है, सीपीएल है, काफ़ी बड़ी बड़ी लीगें खेलते रहते हैं, जहाँ पे उनका एक्सपीरियंस टी ट्वेंटी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। एक सौ अट्ठासी मैचेस वो खेल चुके हैं और इन अट्ठासी, एक सौ अट्ठासी मैचेस में उनके बल्ले से चार हज़ार सात सौ ग्यारह रन बरसे हैं और उनका एवरेज है उनतीस पॉइंट जीरो एट का, तो वही स्ट्राइक रेट है एक सौ छियालीस पॉइंट छियासठ का, यानी एक सौ छियालीस पॉइंट सिक्सटी सिक्स का ये उनका स्ट्राइक रेट है। और साथ ही साथ उन्होंने ये एक सोने पे सुहागा है कि उन्होंने बाईस विकेटें भी निकाली है, बाईस पॉइंट आठ के एवरेज से बयासी विकेट निकाली है, माफ कीजिएगा बाईस नहीं बयासी विकेट निकाली है बाईस पॉइंट आठ के एवरेज से। तो कुल मिला के एक अच्छे खासा ऑलराउंडर है और हिटिंग पावर इनकी भी काफ़ी ज़बरदस्त है। हमने आईपीएल में भी देखा है, हमने सीपीएल में भी देखा है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है ऑफकोर्स दीपक हुडा है। आयरलैंड के खिलाफ काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग की उन्होंने ओपनिंग के लिए आकर और एक शतक भी उनके नाम है दोस्तों। Against the Ireland he made a century, become only fourth Indian batters achieve this fact. जी हाँ दोस्तों, टी ट्वेंटी में भारत के लिए चौथे ही प्लेयर है जिन्होंने शतक जड़ा था। अगले जो हमारे हॉट पिक्स रहेंगे Hardik Pandya. In the T twenty series against the South Africa he made one hundred seventeen run four matches and as well as India's second highest run scorer. गेंदबाजी पर इतना उनका ध्यान नहीं रह रहा है, लेकिन बल्लेबाजी अब अच्छी करने लग गए हैं फिर से हार्दिक पांड्या। और उन्होंने अफ्रीका के खिलाफ, आयरलैंड के खिलाफ की बात नहीं कर रहे हम, अफ्रीका के खिलाफ उन्होंने चार मैचेस में एक सौ सत्रह रन बटोरे थे। तो ये भी कुछ अच्छा, मतलब अच्छा स्कोर है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात तो है कि सेकंड हाईएस्ट स्कोरर रहे थे इस सीरीज़ में भारत की तरफ से। पहले तो ईशान किशन रहे थे और ये दूसरे रहे थे। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, मोइन अली। मोइन अली के बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत तो वैसे है नहीं, लेकिन उनका रिकॉर्ड की बात कर ले तो, तो he last played a T twenty for England back in journey against the West Indies during the five matches series. He made one eight one zero eight run at average of twenty one point six and strike rate is one forty four forty five point ninety four. अगर बात करें तो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ उन्होंने काफ़ी शानदार बैटिंग की थी दोस्तों। हाँ, उन्होंने एक सौ आठ रन बनाए थे इक्कीस पॉइंट छः के एवरेज से। हाँ, ये एवरेज भी ठीक ठाक कहा जाता है टी ट्वेंटी में, लेकिन स्ट्राइक रेट देखिए दोस्तों करीब करीब एक सौ छियालीस के स्ट्राइक रेट से इन्होंने ये बैटिंग की। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है David Willey, he pick three wickets for और twenty nine run against the Lancashire. जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता है कि इंग्लैंड टी ट्वेंटी ब्लास्ट चल रहा है, जिसमें इन्होंने लास्ट जो मैच खेले थे लैंकेशायर के खिलाफ उनतीस रन देकर तीन विकेटें ली थी। अगर बात करें तो in the ODI series against the Netherlands last month Willey had taken eight wickets in just three matches.
इनका फॉर्म काफ़ी शानदार रहा है दोस्तों। इन्होंने जो नीदरलैंड के खिलाफ, हाँ थोड़ी छोटी टीम ज़रूर है, लेकिन नीदरलैंड के खिलाफ तीन ही मैचेस में आठ विकेटें ली थी, जो ओडीआई सीरीज थी। अगले हमारे हॉट पिक्स है Harshal Patel. In the last game against North Nottinghamshire he made 54 run off 36 deliveries with the ball. He picked two wickets uh, for 23 run and in uh, 3.3 overs and helped to uh, the team win game by 10 run. दिया दोस्तों, इनके ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे हम। एक आ, मतलब अभ्यास मैच था नॉटिंघमशायर के खिलाफ, जिसमें अगर ये अगर बैटिंग अच्छी नहीं करते तो, तो शायद वो मैच भारत हार जाता था। उन्होंने छत्तीस गेंदों में चौवन रनों की एक अच्छी पारी खेली थी और साथ ही साथ तेईस रन देके तीन पॉइंट तीन ओवर में दो विकेटें भी झटकी थी। तो इसी वजह से भारत दस रन से वो मैच जीता था। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है, ऑफकोर्स इनको कोई भी अपनी टीम से दूर नहीं रख सकता, जॉस बटलर एक ऐसे फॉर्म में दोस्तों कि शायद ड्रीम ड्रीम फॉर्म कहेंगे हम इसको, मतलब सपने में ही भी कोई नहीं सोचता का इतने अच्छे फॉर्म में आईपीएल में दो तीन तीन चार शतक जड़ चुके हैं। लास्ट जो एक ओडीआई हुआ था नीदरलैंड्स के खिलाफ, इसमें भी उन्होंने काफ़ी खतरनाक शतक जड़ा था, तो काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है। He won the Player of the Series award for being the top scorer against the Netherlands in three matches ODI series last month. जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने शतक जड़ा था आपको बताया, उस सीरीज़ में उनको मैन ऑफ the series का अवार्ड मिला था और टॉप स्कोरर रहे थे उस सीरीज़ में ये। तो इनको तो दूर रखना थोड़ा मुश्किल है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स रहेंगे वो संजू सैमसंग है। In the second T twenty against the Ireland, Samson made 77 run off 42 delivery and added 176 run and for the second wicket along with the Deepak Hooda. जी हाँ दोस्तों, संजू सैमसन के लास्ट मैच की अगर बात करें टी ट्वेंटी में, उन्होंने बयालीस गेंदों में सतहत्तर रन बनाए थे एक मैच में, जिसमें उन्होंने एक सौ छिहत्तर रनों की सा, साझेदारी की थी दीपक हुडा के साथ मिलके। तो अगले जो हमारे हॉट पिक्स रहेंगे रोहित शर्मा को ऑफकोर्स मैं यहाँ पे हॉट पिक्स मानता हूँ। He scored his T twenty career three thousand three hundred and thirteen run. जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा के अपने अगर टी ट्वेंटी करियर की बात करें तो तीन हज़ार तीन सौ तेरह रन अभी तक वो बना चुके हैं। भुवनेश्वर कुमार को भी मैं हॉट पिक ज़रूर मानूंगा। इंग्लैंड में फास्टर गेंदबाजी, स्विंग गेंदबाजी काफ़ी चलती है, तो ये भी एक हॉट पिक्स रहेंगे। छियासठ विकेट ले चुके हैं अगर अपने टी ट्वेंटी करियर में, तो इनको भी एक हॉट पिक्स मैं ज़रूर मानूंगा। ईशान किशन ऑफकोर्स ओपनिंग के लिए बैटिंग करते हैं भारत के लिए, सत्रह मैचेस खेल चुके हैं अपने टी ट्वेंटी करियर में, पाँच सौ चौबीस रन बना चुके हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों और अच्छी शुरुआत करके दे रहे हैं पिछले कुछ मैचेस से।
नीदरलैंड्स के खिलाफ भी उन्होंने काफ़ी बढ़िया रन बनाए थे, साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी उनके रन अच्छे रहे थे, तो इसीलिए इन दोनों इनको मैं भी हॉट पिक्स में रखूँगा। युजवेंद्र चहल, आप करियर पर ही देख लीजिए, साठ ही मैचेस खेले और पिचहत्तर विकेट छटका चुके हैं अपने टी ट्वेंटी करियर में। और जब भी भारत को ज़रूरत होती है विकेट की तो इन्हें बुलाया जाता है और वो हमेशा कामयाब रहते हैं, तो ये इसीलिए इनको भी हॉट पिक्स में रखूँगा। जेसन रॉय हमारे अगले हॉट पिक्स रहेंगे दोस्तों। इन्होंने भी टी ट्वेंटी करियर में अट्ठावन मैचेस खेल चुके हैं अपनी टीम के लिए और चौदह सौ छियालीस रन वो बना चुके हैं और एक अच्छे ओपनर है और अच्छे साझेदारी देके आउट होते हैं दोस्तों। क्रिस जॉर्डन की बात करें तो डेथ ओवर स्पेशलिस्ट कहा जाता है उनको। He has marked three fifty eight run and pick eighty wickets in his fifty eight matches of T twenty career. जी हाँ दोस्तों, टी ट्वेंटी करियर में उन्होंने अभी तक अट्ठावन मैचेस खेले हैं और अस्सी विकेट लिए और तीन सौ अट्ठावन रन बनाए। काफ़ी मतलब बैटिंग ठीक ठाक है, लेकिन गेंदबाजी काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों, और इसीलिए इनको डेथ ओवर स्पेशलिस्ट भी कहा जाता है। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे, और ड्रीम इलेवन की तीन टीम्स में आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें आना होगा ड्रीम इलेवन के ऐप पे, और सबसे पहले तो मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा देता हूँ आपको। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक करनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, क्रिएट अ टीम जो नीचे ऑप्शन मिलता है उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीमें बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको प्रीव्यू करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है किसको नहीं लेना, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देर के my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको सीधे प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। तो काफ़ी स्टैट्स बताए मैंने आपको, उसके आधार पर मैंने ये चार टीमें बनाई हैं जो कि काफ़ी बेहतरीन मुझे तो लगी है। देखते हैं आपको किस तरह से लगती है। सबसे पहले तो ऑफकोर्स जॉस बटलर को नहीं छोड़ सकते हम किसी भी टीम में, मतलब उनको छोड़ना थोड़ा ज़्यादा रिस्की साबित हो सकता है, तो ऑफकोर्स कीपिंग में उनको लूँगा मैं। उसके बाद मेरे पास इस टीम में छः बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लूँगा। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा को लूँगा, सूर्य कुमार यादव को लूँगा, जेसन रॉय को भी लूँगा, दीपक हुडा को लूँगा, लियाम लिविंगस्टोन को लूँगा, ईशान किशन को लूँगा। तो इस तरह से चार छः बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। इसके अलावा अगर बात करें ऑलराउंडर का, एक ही ऑप्शन यहाँ पे मेरे पास बचने वाला था, तो उसमें भी मैंने मोइन अली को शामिल कर लिया। यानी अगर देखा जाए तो Jos Buttler, Jason Roy, Livingstone, Moeen Ali चार अच्छे खासे बैट्समैन भारत की तरफ से, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, दीपक हुडा, ईशान किशन, ये चार अच्छे बैट्समैन। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मेरे पास भुवनेश्वर कुमार है, युजवेंद्र चहल है, डेविड विली है। गेंदबाजी की बात करें तो मोइन अली और डेविड विली इंग्लैंड की तरफ से गेंदबाजी करेंगे और भारत की तरफ से भुवनेश्वर कुमार और युजवेंद्र चहल गेंदबाजी करेंगे। तो कुल मिलाकर एक अच्छी खासी और ज़बरदस्त टीम बनी है, जिसके देख सकते हैं क्रेडिट भी हमारी ख़त्म हो चुकी थी, तो काफ़ी बेहतरीन टीम मुझे लग रही है। फिर भी अगर आप देखें तो मुझे लगता है तो आप ज़रूर कुछ चेंजेस करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं यहाँ पे कुछ चेंजेस करने के चांसेस है। कुल मिला के कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर हमें देखने हैं तो आप देख सकते हैं जॉस बटलर को कप्तान, दीपक हुडा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। ऑफकोर्स ज़रूरी हो जाता है कि पहली टीम में जॉस बटलर को ही कप्तान बनाए, बाकी किसी और को ना बनाए। और साथ ही साथ दीपक हुडा जिन्होंने लास्ट में जो सीरीज़ थी शतक बनाया था, तो इनको वाइस कैप्टन बनाए हो सक, ये तो कैप्टन के काबिल है, लेकिन जॉस बटलर के सामने मुझे लगता नहीं कि इनको कप्तान बनाया जा सकता है। फिर भी अगर आप कहीं ना कहीं ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो ज़रूर इनको कप्तान बना सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन मुझे लग रहा है बना है, जिससे आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। लेकिन मैं प्रेफर करूंगा कि इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा चूज़ किया जाए। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है। तो I hope आपको पहली टीम तो काफ़ी बेस्ट लगी होगी। उसके बाद चलते हैं इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई गई है। अगर दूसरी टीम की बात करें तो ये भी काफ़ी शानदार बनी है। यहाँ पे मैं दो कीपर्स के साथ जाने वाला हूँ। संजू सैमसन को भी लेना ज़रूरी है, एक मैच उनका भी अच्छा गा गया था जो खेला था उन्होंने, और जॉस बटलर को ऑफकोर्स लेना ही होगा। उसके बाद मेरे पास सूर्य कुमार यादव है, जेसन रॉय, डेविड मलान है, लिविंगस्टोन है, ईशान किशन है। तो इस तरह से पांच बल्लेबाजों को इस टीम में लिया है। तो कुछ चेंजेस भी यहाँ पे किए हैं। हाँ, पिछली टीम में मोइन अली के साथ में गया था, लेकिन इस बार मैं सिर्फ हार्दिक पांड्या के साथ जाऊंगा। देख सकते हैं दो कीपर हम ऑलरेडी ले चुके हैं, पांच बल्लेबाज हम ले चुके हैं। अगर तीन गेंदबाज लेने ज़रूरी होते हैं, दस और एक आपको ऑलराउंडर लेना होगा, एक के से ज़्यादा आप इस टीम में ऑलराउंडर नहीं ले सकते। तो इसी वजह से मोइन अली को ड्रॉप किया है मैंने और हार्दिक पांड्या को मैंने यहाँ पे ले लिया। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे चेंजेस है। हर्षल पटेल को लूँगा, क्रिस जॉर्डन को लूँगा और ताइमल मिल्स को भी इस टीम में मैं ज़रूर शामिल करूँगा। ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, विकेटें इनको भी मिलती है, तो इसीलिए मैं जॉर्डन के साथ इनको अपनी टीम में शामिल करूँगा। ऑफकोर्स यहाँ पे अगर देख लेते तो एक अच्छा खासा ये भी कॉम्बिनेशन बना है। और अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो ईशान किशन को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और जेसन रॉय को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों अपनी अपनी टीमों के लिए ओपनिंग के लिए आते हैं, ईशान किशन भारत के लिए और जेसन रॉय और इंग्लैंड के लिए, और काफ़ी शानदार प्लेयर है, स्ट्राइक रेट भी अच्छा रखते हैं। तो एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन होने वाला है हमारे लिए ये कैप्टन और वाइस कैप्टन का, और इसीलिए दोनों के दोनों अच्छे खासे फॉर्म में भी है, तो इनके आप ज़रूर कैप्टन और वाइस कैप्टन इन दोनों को बना सकते हैं, इनके साथ जा सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है जिसे आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। अपनी मर्ज़ी से यूज़ कीजिए, आपको देख लीजिए कि, लेकिन फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा प्रेफर करेंगे तो बेस्ट रहेगा। यहाँ पे भी ऐसे चेंजेस किए मैंने, जो प्ले पहले टीम में प्लेयर थे वो भी अच्छे थे, इसमें भी मैंने जो लिए वो भी काफ़ी अच्छे हैं। शानदार टीम बनी है, इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से वो मैंने बनाई है।
अगर तीसरी टीम की बात करें तो यहाँ पे मैंने सिर्फ बटलर के साथ जा रहा हूँ, ना ही किसी दूसरे कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। इसके वजह से मेरे पास क्या हुआ है दोस्तों, दो ऑलराउंडर बन गए। पहले बैटिंग की अगर बात करें तो सूर्य कुमार यादव को ले लिया है, जेसन रॉय को, दीपक हुडा को, लिविंगस्टोन को, ईशान किशन को। तो इस तरह से पांच बल्लेबाज मैंने ले लिए और एक कीपर जॉस बटलर, इनको मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, माफ़ कीजिएगा दोस्तों। तो इस तरह से एक कीपर और पांच बल्लेबाज मैंने लिए है। इसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया एक कीपर कम किया, लेकिन दोस्तों इसका फ़ायदा हमें यहाँ पे हो रहा है, दो ऑलराउंडर हम यहाँ पे साथ में ले सकते हैं, मोइन अली और हार्दिक पांड्या। अभी तक जो दो टीमें बनाई थी इसमें एक में मोइन अली को मैंने ले लिया था, एक में मैंने हार्दिक पांड्या को लिया था। लेकिन दोस्तों दोनों के दोनों बेस्ट है, हम सबको पता है, दोनों अच्छी बैटिंग और दोनों अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर सकते हैं और इनको लेना ज़रूरी भी है। तो इसीलिए इस टीम में मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ। हाँ, मेरे पास संजू सैमसंग नहीं है, मेरे पास सिर्फ जॉस बटलर है कीपिंग में, लेकिन संजू सैमसंग और हार्दिक पांड्या इन दोनों में अगर कंपैरिजन किया जाए तो हमें हार्दिक पांड्या के रूप में एक डबल ऑप्शन मिल रहा है, जिसकी वजह से हमें ये काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि हार्दिक पांड्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, लेकिन संजू सैमसंग सिर्फ बैटिंग अच्छी कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो युजवेंद्र चहल को ले रहा हूँ, यहाँ पर क्रिस जॉर्डन को ले रहा हूँ, आवेश खान को भी इस टीम में ले रहा हूँ, क्योंकि आयरलैंड के खिलाफ मेरे आवेश खान ने एक ही मैच में चार विकेट लिए थे, तो एक आध टीम में इनको ज़रूर रखिएगा, ये भी एक अच्छे गेंदबाज साबित हो सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग करा सकते हैं। तो इसीलिए एक टीम में तो कम से कम ज़रूर रखिएगा हो, और मैं इस टीम में उनको ज़रूर लूँगा। तो कुल मिला के एक ये भी अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है, जिससे भी आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, स्मॉल लीग जीत सकते हैं। और ऐसा नहीं कि यहाँ पर कोई भी मैंने रिस्क के प्लेयर शामिल किया है, मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस किए जो कि आपको फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बेहतरीन बनी है। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो ऑफकोर्स देख सकते हैं मैंने लियाम लिविंगस्टोन को कप्तान बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ यहाँ पे हार्दिक पांड्या को। जी हाँ दोस्तों, आप सबको मैंने बता दिया है स्टार्ट्स में लियाम लिविंगस्टोन चार हज़ार से ज़्यादा रन बना चुके हैं अलग अलग लीगों में खेल के और अस्सी विकेट ले चुके हैं। तो ये भी एक प्रॉपर ऑलराउंडर माने जाएंगे और हार्दिक पांड्या तो हमारे ऑलराउंडर है ही दोस्तों। तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद इसीलिए साबित होने वाला है कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों ज़बरदस्त कर सकते हैं, हिटिंग पावर काफ़ी खतरनाक है, तो इसीलिए यहाँ पे इन दोनों को मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा ऑप्शन कॉम्बिनेशन बन गया है और एक अच्छा खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन बन गए। तो काफ़ी मतलब बेहतरीन टीम है दोस्तों और काफ़ी बढ़िया टीम है। तो इस टीम को भी आप दोनों लीगों में से किसी भी के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और चौथी जो टीम बनाई है आखिरी टीम, उसको मैं ज़रूर दिखाऊंगा, वो भी थोड़ी हटके बनी है दोस्तों। जस जैसे कि आप देख पा रहे मैंने यहाँ पर दिनेश कार्तिक को अभी तक एक भी टीम में शामिल नहीं किया था, उनको ज़रूर शामिल कर लूँगा। जॉस बटलर तो है ही हमारे पास। उसके अलावा मेरे पास पांच बल्लेबाज है। ऑफकोर्स यहाँ पे रोहित शर्मा को मैंने ले लिया है, दीपक हुडा को, डेविड मलान, लिविंगस्टोन, ईशान किशन। तो यहाँ पे मैं मोस्टली बैटिंग को ज़्यादा प्रेफर इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि दोनों टीमों के ज़बरदस्त बैट्समैन है और दोनों टीमों के कोई भी बल्लेबाजों को बैटिंग आएंगे तो आपको पॉइंट ज़रूर मिलेंगे। ऑफकोर्स देख सकते हैं फिर से दिनेश कार्तिक, जॉस बटलर है विकेट कीपिंग में। बैटिंग में अगर बात करें Rohit Sharma, Deepak Hooda, David Malan, Livingstone, Ishan Kishan. तो कुल मिला के ये भी एक अच्छे खासे बैट्समैन है। उसके बाद मेरे पास ऑफकोर्स एक ही ऑलराउंडर की जगह बची है, तो मोइन अली को लेना ज़रूरी है, इनको न, हम नहीं छोड़ सकते। हार्दिक पांड्या को भी लेना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप देखें तो ये जो टीम बनी है इसमें से किसे ड्रॉप करके आप रोहित हार्दिक पांड्या को लेंगे, ये तय कर पाना काफ़ी मुश्किल सवाल है। तो इसीलिए मैं इस बार इस टीम में मोइन अली के साथ जा रहा हूँ। अगर बात करें गेंदबाजी के तो युजी चहल को, हर्षल पटेल को और एम पाकिस्तान को लूँगा। पाकिस्तान भी काफ़ी अच्छे गेंदबाज है और बताया जा रहा है कि प्रोबेबल इलेवन में ये भी रह सकते हैं, तो ज़रूर मैं एक टीम में इनको शामिल करूँगा। तो कुल मिला के ये भी एक बेहतरीन टीम बन गई है, एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है जिसे भी आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों जीत सकते हैं। और काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे बैट्समैन लिए, बेहतर गेंदबाज लिए, बेहतर ऑलराउंडर है मेरे पास एक। तो कुल मिला के ये भी एक अच्छी खासा कॉम्बिनेशन बना है जो कि काफ़ी शानदार साबित होने वाला है। ऑफकोर्स यहाँ पे मोइन अली को अभी तक मैं कहीं भी कुछ भी नहीं बना पाया था, तो यहाँ पे मैं ज़रूर उनको कप्तान बना दूंगा। और ऑफकोर्स रोहित शर्मा, हिटमैन को कैसे भूल सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में, तो हिटमैन को यहाँ पर वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पे उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, यहाँ पे ही नहीं, मैंने जो चार टीमें आपको बताई उस सभी टीमों में अगर आप उल्टा करना चाहे, वाइस कैप्टन को कैप्टन और कैप्टन को वाइस कैप्टन भी करना करना चाहे तो कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं, आप ड्रीम इलेवन में तो मैक्सिमम मेरे ख्याल से बीस टीमें लगा सकते हैं, तो अगर आप और भी टीमें बनाना चाहते हैं तो आप मेरे जो वाइस कैप्टन है उनको कैप्टन बना लीजिएगा, वो भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। जैसे कि दीपक हुडा है आपके पास एक अच्छा खासा ऑप्शन है। उसके बाद आपके पास लिविंगस्टोन है, ईशान किशन, डेविड मलान को भी आप कहीं ना कहीं चेंज कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्बिनेशन है, तो काफ़ी बढ़िया टीम बनी है। ऑफकोर्स मोइन अली को कैप्टन, रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन, दोनों के दोनों अच्छे खासे बैट्समैन हैं। मोइन अली एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिलते हैं गेंदबाजी में, हाँ, तो इसीलिए मैंने कुछ इस तरह से हटके टीम बनाई है। तो ये टीम आपको मोस्टली मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करूँगा। स्मॉल लीग के लिए यूज करना चाहे तो पहले ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने स्मॉल लीग लगाए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग ज़रूर लगाएगा। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं और काफ़ी बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन भी हमने डिसाइड कर लिए। तो अब करते हैं इस टीम को भी क्लोज और देख ले। आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि इन चारों टीमों में अगर आपको, आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है क्या लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने की मुझे लगता नहीं ज़रूरत पड़ेगी। थोड़ा रिस्की भी साबित हो सकता है, एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, दिक्कत नहीं आएगी। वैसे भी क्या चेंजेस करेंगे ये भी मुझे मतलब काफ़ी मुश्किल सवाल है। वही अगर बात करें तो आपको लग, लगता है कि ये वीडियो काफ़ी बढ़िया बना है, ये टीमें काफ़ी बढ़िया बनी है, तो ज़रूर मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं। और साथ ही साथ हो सकता है मैं एक और टीम आपको दूँ जो कि ग्रैंड लीग के लिए हो, तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।